आईना में दादी सबको प्रसाद देती हैं, नंदनी को देती हैं और कहती हैं, बुआ जी को कि तुम भी ले लो। रजत से कहती हैं, तुम्हारी तो पत्नी ही नहीं है। तब एक रुमाल लाकर देती है नंदनी, जो अनमोल का होता है और उसमें प्रसाद ले लेता है रजत और कहता है, उसी के पास जाकर खाऊँगा। यहाँ अनमोल के पास आकर प्रसाद खाने लगता है। वह बोलती है, क्यों आए हो? फिर सासू माँ आ जाती हैं और कहती हैं कि तुम मेरे बहू उनके सामने एकदम अच्छे रूप में जाएगी। वह बोलती है कि सासू माँ को क्यों चिल्ला रही हैं ये दादी, मुझे पसंद नहीं है, वह पहले मेरी माँ है, बाद में सासू माँ है। और सासू माँ आके अनमोल के पास कहती है, मैं आराम से उनको बताऊंगी तुम्हारा सच, ताकि अचानक से उन्हें पता ना चले और उन्हें दुख ना पहुंचे। इधर पर मंदिर में अनमोल आ जाती है रानी माँ के साथ खरीदी करने और जो वह मांगती है वही वो मांगती है और फ़ोन पे बताता जाता है रजत, तो वह गोपिका मूत्र मांगने लगती है गौमूत्र की जगह। फिर दादी जाती हैं रास्ते से, एक गाड़ी उन्हें टक्कर मारने वाली होती है तो वह पीछे से उन्हें धक्का देकर बचा लेती है, नहीं गाड़ी उनका एक्सीडेंट कर देती है और कीचड़ में दोनों लथपथ हो जाते हैं। दादी कहती हैं, ये लो फिर इसने सत्यानाश कर दिया, अब क्या करूँ मैं। रजत उन्हें उठा कर ले जाता है। दादी घर जाती हैं तो बहुओं से कहती हैं, पानी गर्म करो, मुझे नहाना है, मेरा व्रत भंग हो गया। यहाँ अनमोल कहता है रजत की परेशान मत हो, जाओ तुम मुँह हाथ धो लो। वह मुँह हाथ धोने चली जाती है और कहती है कि ये क्या हो गया, मैं तो उन्हें बचा रही थी। और यहाँ दादी जोत देखती हैं तो अजीब सी होती है, फिर से बहू पर चिल्लाने लगती हैं कि तुमसे जोत भी बनाते नहीं बनती। बोलती है अनमोल कि मैं सिर्फ उन्हें बचाने जा रही थी, क्या पता क्यों मुझसे गड़बड़ हो गई। रजत कहता है कोई बात नहीं, मैं उनसे बात करने की कोशिश करूँगा और सब ठीक हो जाएगा। यहाँ रजत बात करता है रानी माँ से और एक नौकरानी आती है, उन्हें ग्लास में पानी देती है कांच की, तो कहती है तुम्हारे घर की नौकरानी को यह भी नहीं पता कि मैं चांदी की ग्लास में पानी पीती हूँ, पहले से सिखा के रखना चाहिए था, कैसी बहू हो तुम।